डॉन मारा गया, डॉन इन वेटिंग भी एनकाउंटर में ढेर, लेकिन गॉड मदर गायब। अतीक और अशरफ नहीं रहे, asad ahmed के भी गुनाहों का हिसाब हो गया, लेकिन शाइस्ता परवीन अब तक फरार। आखिर कहां गई आए हैं जो उनकी घरेलू महिला वाली इमेज को पुख्ता करते हैं। हालांकि ये वीडियो पुराने हैं। एक वीडियो में शाइस्ता परवीन शादी समारोह में दिख रही है। वो आजकल बुर्का पहनने लगी है, लेकिन इस शादी समारोह में वो बिना बुर्के के है। एक वीडियो 2020 का है जब प्रशासन ने atiq ahmed का चकिया वाला पुश्तैनी घर गिराया था, और तीसरा वीडियो इसी साल का है। अब शाइस्ता परवीन पूरी तरह बुर्के में रहने लगी है और अगर पुलिस सूत्रों की माने तो शाइस्ता को अब तक पुलिस से बचाने में बुर्का अहम रोल निभा रहा है। जिस शाइस्ता को पकड़ना पुलिस सबसे आसान मान रही थी, उसे पकड़ना ही पुलिस के लिए सबसे मुश्किल साबित हो रहा है। शाइस्ता के मामले में पुलिस के सारे कैलकुलेशन गड़बड़ा गए।
चकिया के लोग कहते हैं कि atiq ahmed और शाइस्ता परवीन सबसे ज्यादा प्यार अपने तीसरे नंबर के बेटे असद से करते थे। यही वजह है कि झांसी में जब असद का एनकाउंटर हुआ तो पुलिस को लगा कि शाइस्ता एक बार जरूर अपने बेटे को देखने आएगी, लेकिन वो नहीं आई। 15 अप्रैल को जब अतीक और अशरफ की हत्या हो गई तो सबको लगा कि शाइस्ता एक बार जरूर अपने पति का चेहरा देखने के लिए आएगी, लेकिन इस बार भी शाइस्ता नहीं आई। अतीक और असद की मौत पर शाइस्ता ने जो रुख अपनाया, उसके बाद पुलिस को लगा कि शाइस्ता को अंडर एस्टिमेट किया गया है। शाइस्ता अब एक मदर या वाइफ नहीं बल्कि गॉड मदर के तौर पर काम कर रही है, जो अपने पति के वैध अवैध काली सफेद संपत्ति का हिसाब रखती है।
लेकिन शाइस्ता हमेशा से ऐसी नहीं थी। उसने खुद को 5 बच्चों की परवरिश और घर रिश्तेदारों तक ही सीमित रखा था। ये फोटो एक शादी समारोह की है। इसमें शाइस्ता परवीन बिना बुर्के के दिख रही है। चूंकि सियासत और जुर्म की दुनिया में बिजी होने की वजह से atiq ahmed हर जगह नहीं जा पाता, तो शाइस्ता ही ये सब काम करती। इतना ही नहीं, अतीक के जेल जाने के बाद तो पूरे परिवार की जिम्मेदारी शाइस्ता पर थी। इस दौरान वो कई बार मजबूर भी दिखी। इसका एक सबूत ये तस्वीर है। ये वीडियो सितंबर 2020 का है। तब प्रयागराज विकास प्राधिकरण ने चकिया में अतीक का पुश्तैनी घर गिराया था। जब प्रशासन के बुलडोजर मकान गिराने आए तो शाइस्ता अपने बच्चों उमर और असद के साथ घर के बाहर ही थी और अपना घर टूटते हुए देख रही थी। उस वक्त ये लोग इतने बेबस थे कि अपने घर से सामान हटाकर कुछ सामान गुड्डू मुस्लिम के घर ले गए तो थोड़ा सामान किसी और के घर शिफ्ट किया।
तोड़ दो मचान, तोड़ दो मचान, तोड़ दो ना, तोड़ दो पूरा। कमरे से सारी अलमारी हटी साबित, अब्बा वाले कमरे से। सर भाई आएगी हॉल तक, हॉल तक आएगी जैसे भी। हाँ भाई जाएगी अंदर तक।
माना जा रहा है कि इसी घटना के बाद शाइस्ता परवीन का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। वो मदर से गॉड मदर बन गई। साल 2020 में चकिया स्थित atiq ahmed का पुश्तैनी घर जब गिराया गया, उस वक्त अतीक जेल में था, बेटा असद नाबालिग था। उस वक्त शाइस्ता को लगा कि अगर अभी भी उसने गैंग पर अपनी पकड़ मजबूत नहीं की तो उसका परिवार मुसीबत में आ सकता है और गैंग का कोई भी सदस्य दगाबाजी करके गैंग पर अपना कब्जा कर सकता है। उसी वक्त शाइस्ता ने अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए उन लोगों को तलाशना शुरू कर दिया जिन पर वो सबसे ज्यादा भरोसा कर सकती है, जो उस पूरे एम्पायर को खड़ा करने में उसकी मदद कर सकते हैं। उस वक्त शाइस्ता ने गुड्डू मुस्लिम और साबिर शूटर पर भरोसा जताया और माना यह जा रहा है कि उस वक्त साबिर शूटर और गुड्डू मुस्लिम पर जो भरोसा शाइस्ता परवीन ने जताया था, उसी का नतीजा है कि आज तक गुड्डू मुस्लिम शाइस्ता परवीन की मदद कर रहा है। शाइस्ता परवीन पुलिस से अगर छिपी हुई है तो इसके पीछे गुड्डू मुस्लिम का प्लान है। वहीं साबिर शूटर भी साए की तरह शाइस्ता परवीन के साथ चल रहा है।
अतीक के जेल चले जाने के बाद शाइस्ता परवीन इस गैंग की अनडिस्प्यूटेड क्वीन बन चुकी थी। सारा गैंग उसी के ऑर्डर से चलता। अरमान, साबिर, गुड्डू मुस्लिम, मोहम्मद गुलाम जैसे लोग उस शतरंज की बिसात के मोहरे थे जिसकी महारानी शाइस्ता परवीन थी। इन मोहरों के दम पर शाइस्ता ने अतीक के माफिया राज को कायम रखा। शाइस्ता अपने इन मोहरों पर कितना भरोसा करती, इसका अंदाजा इन वीडियोस से भी लगाया जा सकता है। ये पिछले साल यूपी विधानसभा चुनाव से पहले के वीडियोस हैं।
ओवैसी ने अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन को इलाहाबाद पश्चिम सीट से टिकट देने का ऐलान किया था और अतीक का बेटा अली अपनी मां के लिए प्रचार कर रहा था। इस दौरान शाइस्ता ने अपने बेटों को अरमान, गुलाम और गुड्डू मुस्लिम जैसे अतीक के गुर्गों के भरोसे ही मैदान में छोड़ रखा था और ये सब लोग साय की तरह अली और असद के साथ रहते। ये अलग बात है कि बाद में शाइस्ता ने चुनाव नहीं लड़ा।
शाइस्ता परवीन ने भले ही विधानसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था, लेकिन प्रयागराज में अतीक के परिवार का खौफ और समाज के एक वर्ग में उसका सपोर्ट बचा हुआ था। यही वजह है कि प्रयागराज में मेयर पद के लिए उम्मीदवार के तौर पर मायावती ने शाइस्ता परवीन के नाम पर हामी भर दी। लेकिन इस बीच उमेश पाल मर्डर केस हो गया और इस मामले के बाद मायावती ने शाइस्ता से अपना रिश्ता खत्म कर दिया। यानी शाइस्ता की हालत भी ये हो गई कि चुनाव लड़ना तो दूर, अब वो पुलिस से छिपती फिर रही है।
जुर्म कितना भी संगीन क्यों ना हो, अपराधी कितना भी शातिर क्यों ना हो, हर राज से उठेगा पर्दा, सामने आएगी हर खबर की सच्चाई। इंडिया टीवी क्राइम अलर्ट पर क्राइम की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए India TV crime alert channel YouTube पर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना न भूलें। सावधान रहें, सुरक्षित रहें, देखते रहें इंडिया टीवी क्राइम अलर्ट।